हेलो दोस्तों, आज की रेसिपी है गोभी और मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। इसके लिए मैंने चार टेबल स्पून सरसों के तेल को खूब गर्म करने के बाद लौंग इलायची और दालचीनी का तड़का लगाया है। फिर एक बड़े से प्याज को बारीक चॉप कर लिया है, जैसे कि आमलेट के प्याज को करते हैं। अब इसे गरम तेल में अच्छी तरह से पका लेना है। हमें इसे लाल नहीं करना है, बस इसे ट्रांसलूसेंट करना है। यही प्याज हमारे ग्रेवी का आधार बनेगा। अब मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, जो कि हाफ़ टी स्पून है, और चार हरी मिर्चों को काट कर डाला है। मिर्च आप अपने पसंद के हिसाब से इस्तेमाल करें। अब यहाँ पर थोड़ी देर इन चीज़ों को पका लेना है। फिर एक बड़े से टमाटर को चॉप करके हमने यहाँ पर डाला है। टमाटर भी हमारी ग्रेवी का हिस्सा बनेगा। आप चाहें तो टमाटर अपनी पसंद से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अब बारी बारी से हमें इसमें मसा, पाउडर मसाला मिलाना है। पाउडर मसाला मिलाने का एक फार्मूला है। अगर आप सब्ज़ी एक के जी इस्तेमाल कर रहे हैं तो चारों बेसिक मसाले एक एक टेबल स्पून इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम सब्ज़ी इस्तेमाल किया है तो सारे मसाले हमने चौथाई टीस्पून इस्तेमाल किया है, यानी हल्दी, धनिया, मिर्च और गरम मसाला। गरम मसाले की रेसिपी हमारे चैनल पर मौजूद है, मैं इसका लिंक प्रोवाइड करूँगी, आप चाहे तो इसे देख सकते हैं। नमक स्वाद के अनुसार हमने डाला है। यहाँ पर हाफ़ टी स्पून मैंने नमक का इस्तेमाल किया है। अब यहीं पर सबसे मशक्क़त वाला एक्टिविटी है, यानी अब इसे धीमे आंच पर हमें पकाना है। इतना पकाना है कि टमाटर गल जाए और लुगदी सा हो जाए। इसके लिए अगर आपको ज़रूरत हो तो बीच में पानी का छींटा भी डाल लें। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून टोमेटो केचप डाला है। अगर आपके पास टोमेटो प्योरी है तो वही इस्तेमाल करें, क्योंकि केचप में थोड़ी मिठास होती है। यहाँ पर हमने दो चुटकी काली मिर्च और चौथाई टीस्पून ज़ीरा पाउडर ज़ीरा पाउडर डाला है। एक टेबल स्पून हमने क्रीम डाला है। फ्रेश क्रीम रेडीमेड है ये। आप चाहें तो इसकी जगह एक टेबल स्पून मीठा दही या काजू का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ग्रेवी गाढ़ी होगी और क्रीमी टेस्ट भी ग्रेवी में आएगा। गाढ़े मसाले के लिए क्रीम ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर इतनी देर तक अभी इसे धीमी आंच पर हमें पकाना है कि मसाले से तेल सेपरेट हो जाए। यहाँ पर आंच को धीमी रखेंगे और स्पैचुला चलाते रहना है, वरना क्रीम के फटने का डर होता है। मैंने यहाँ पर एक छोटे कप से एक कप पानी डाला है और इतने में ही हमारी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी हमारे पसंद के हिसाब से तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा भी मिला सकते हैं।
अब यहीं पर हमें चार हरी मिर्चों को चीर कर डालना है। हमारी हरी मिर्च तीखी नहीं है, आप चाहें तो इसमें मिर्चों को बढ़ा या घटा सकते हैं। यहाँ पर मैंने गोभी और मटर डाला है जो कि एटी परसेंट तक कुक है, मैंने इसे बॉईल कर लिया था। यहीं पर आप चाहें तो इसमें टोफू, पनीर या गाजर और बीन्स भी डाल सकते हैं। फाइनली इस पर मैंने सोआ की पत्ती डाला है, आप यहाँ धनिया की पत्ती इस्तेमाल कर सकते हैं और पाँच मिनट तक इसे दम पर रखें। देखिए हमारी लाजवाब सब्ज़ी बनकर रेडी है। अब आप इसे नान के साथ, कुलचा के साथ, किसी भी तरह के पराठे के साथ इस्तेमाल करें, बहुत ही लजीज होता है, बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो उम्मीद है आज की रेसिपी को आपने एंजॉय किया होगा। अपने कमेंट हमारे साथ शेयर करें। Thank you for watching my video.